नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का स्वागत है ब्रह्मास्त्र सीरीज में। ब्रह्मास्त्र सीरीज का बस एक ही मकसद है कि जब हम उस एग्जाम में बैठें तो ऐसे हमारे पास अस्त्र हो कि बस हम हर क्वेश्चन को देखें और समझ सके कि हाँ, ये मैंने कहीं ना कहीं तो देखा है, या मेरी लॉजिकल रीजनिंग इतनी सक्षम हो चुकी हो कि हम उस एग्जाम में क्वेश्चन को देख के बस बता सके कि इसका आंसर ये होगा। मेरा सबकॉन्शियस माइंड इतना तेज हो चुका हो, I will get the answer. आप सभी का स्वागत है ब्रह्मास्त्र सीरीज में। और काफी दिन तक ये नहीं हो पाई थी चूंकि एक नई सीरीज बीच में आ गई थी, पर अब ये लगातार है चूंकि अब तो माहौल बन चुका है, मौसम बन चुका है, कुछ चीज़ें आपको पता है, कुछ चीज़ें हमें पता है, दोनों को मिला के जब सामने आएंगी नई चीज़ें तब आएगा मज़ा पढ़ने में। आइए, आप सभी का स्वागत है एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां कोशिश की जा रही है बेस्ट कंटेंट देने की, और आप कोशिश करिए कि बेस्ट कंटेंट ही लीजिए हम लोगों से। Unacademy, अगर किसी का भी सवाल है तो सबसे पहले जवाब दीजिएगा कि देखिए भाई क्या चाहिए आपको। कंटेंट चाहिए, मिल रहा है। कंसिस्टेंसी चाहिए, मिल रही है। बॉन्ड चाहिए, मिल रहा है। और आपको क्या चाहिए भाई? यूपीएससी क्रैक करने के लिए जितनी चीजें हमें चाहिए थी वो यहां मिल रही हैं। तो जहां पे भी ऐसी आपको चीजें मिले हम तो बोलेंगे आप वहां जाइए, और यहां पे तो हम लोग कोशिश कर रहे हैं दिन रात की आपको चीजें दे सकें। खैर, आपको बता दें कि एक बेहतरीन ऑफर है उन लोगों के लिए जो कि 2024, 25, 26 को अटेम्प्ट करना चाहते हैं। आप अगर लंबे समय के लिए जुड़ना चाहते हैं और एक मन में अगर आपने ये धारणा बना रखी कि मुझे क्रैक करना है, तो आपके लिए एक बेहतरीन ऑफर है, 43% ऑफ। सीएमसी कोड पे आपको मिलेगा 43% ऑफ। सीएमसी कोड याद रखिएगा। मान लीजिए आपको एक साल के लिए लेना है तो वो भी आप ले सकते हैं, 25% ऑफ है। तो जब अगर आप 3 साल का लेते हैं तो आपको पड़ता है कहीं ना कहीं 1950 का। खैर, इसके साथ आपको मिल रहा है Quality Enhancement Program, मतलब आपको पूरा दिल्ली में बुलाकर अच्छे से ऑफलाइन ऑफलाइन सब आपकी व्यवस्था हम लोग करेंगे। खाने पीने का आपको कोई टेंशन नहीं लेना, सारी व्यवस्था हम लोग करेंगे, तो आप लोग आ सकते हैं। एक बार जल्दी से शेयर कर दीजिएगा, ये कल का session है तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा दिख नहीं रहा होगा। एक बार आप इसको प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा ताकि बाकी लोग भी उठ सकें, जाग सकें और फिर यहाँ पे आ सकें। तो सीएमसी कोड पे आपको लाभ मिल जाएगा। आपको बता दें हमारे ऑफलाइन सेंटर्स भी चल रहे हैं, तो this you can enjoy. Third of April we are starting with new batch. 5 से 7:30 बजे का समय है। सीएमसी कोड पे आपको लाभ मिलेगा, आप आके ले सकते हैं। आरंभ बैच स्टार्टिंग फ्रॉम टुमारो, एक बहुत डेडिकेटेड स्टडी होती है। अभी हम लोग एनवायरनमेंट खत्म करने वाले हैं, प्लस कोर्स में ज्योग्राफी चालू होगा, करंट अफेयर्स चल रहा है, तो बहुत चीजें अभी ऑलरेडी चल रही हैं। खैर, अगर आप 30 मार्च से एक नया भी कोर्स चालू हो रहा है और अगर आप 3 साल वाले हैं कि मुझे 3 साल में तैयारी करनी है, अभी मैं कॉलेज चालू किया, 2 साल में करनी है, तो आपके लिए भी एक अच्छा कोर्स चालू हो रहा है। 1600 आवर्स ऑफ लर्निंग होगी यहाँ पे, आप ये ले सकते हैं। सीएमसी कोड का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और खैर ये तो हमारा हो चुका है। और ईएमआई में आपको पैसा देना होता है, पूरा पैसा एक बार में देना भी नहीं होता है। चलिए चालू करते हैं आज का session. और आज के session के स्टार्टिंग में आपको बता दें, कहा जाता है पंकेण बिना कमल पुष्पम न विद्यते।
अगर कमल पुष्प उगाने में ही लगे हैं, अगर अच्छा बनने में ही लगे तो थोड़ा स्ट्रगल तो करना पड़ेगा, थोड़ा बहुत कीचड़ में तो उतरना पड़ता है। और जब आप उतरेंगे तो आपको पता चलेगा कि वाकई में आप में वो सारा गुण था, आप पूरे सामर्थ्य थे कि आप इसको क्लीन कर सकें, और तब आप अच्छे से खिलते हैं। तो स्ट्रगल तो रहेगा, पर स्ट्रगल के बाद की जो लाइफ है और बाद की जो दुनिया है, उसी के लिए शायद हम लोग तत्पर हैं। आप सभी का फिर से स्वागत है। चलिए चालू करते हैं। हम लोगों ने ब्रह्मास्त्र सीरीज में स्पीशीज वन लगभग एक एपिसोड देखा, आज अगला एपिसोड है। आइए देखते हैं आगे क्या क्या आने वाला है। पहला स्पीशीज जो हमें याद आ रहा है वो है this is your fishing cat. नाम तो आपको याद नहीं हो पाया होगा, पर इसके ऊपर पिछले तीन साल में कम से कम कम से कम चौदह बार हमने न्यूज पढ़ी है, कम से कम। Because when I do current affairs बार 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 हर महीने हर दूसरे तीसरे महीने में आ ही रहा था। तो ये फिशिंग कैट मान लीजिए भूले भटके ही आ गया, तो एक तो चेहरा देख लीजिए पहले, कैट की तरह ही लगेगा, पर फिशिंग कैट है। Fishing cat is a nocturnal, मतलब नाइट में रहता है, and apart from fish also preys on frogs, crustacean, snakes. तो मतलब एक तरह से पूरा ही आप मान लीजिए फिशेस और बाकी जो भी ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं या जो भी ऐसी चीजें, इन्हीं को ये कोशिश करता है लेने का भी। It is twice the size of a house cat. तो ऐसा बिल्ली समझ के मत पहुंच जाइएगा, ये घर की बिल्ली ऐसा नहीं है, वो अभी उछाल मारेगी तो बहुत कुछ परेशान कर देगी। The species breed all year round. They spend most of their lives in the areas of dense vegetation close to the water bodies and are excellent swimmers. अच्छा खासा ये तैर सकते हैं, पानी या स्वैम्प एरिया के आसपास आपको मिलते हैं। ठीक है, फिशिंग कैट के बारे में हम आपको और थोड़ा सा बता दें। They have a patchy distribution along the eastern Ghats. They are abound in estuarine uh, flood plains, tidal mangrove forest, यहां पे आपको दिखते हैं। सुंदरबंस में आपको दिख जाएंगे, वेस्ट बंगाल में चिलिका लेक में दिख जाएंगे, और लगभग आपको उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, इन सब के जो भी आपके डेल्टा वाली एरिया है वहां पे मिलेंगे। भले आप कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी चले जाइए, आप ऐसे कोई भी डेल्टा एरिया में चले जाइए, वहां पे आपको फिशिंग कैट्स दिख सकते हैं, बिल्कुल दिख सकते हैं। तो अगर वो हैबिटेट पूछेंगे तो आपको दिमाग में क्या रखना है, स्वम्पी एरिया, आपका बहुत डेंस वेजिटेशन होना चाहिए। फिशिंग कैट नाम से भी समझ में आ रहा है मुझे टाइडल एरिया में रहना है। अच्छा, अलग अलग किताबों में अलग अलग सोर्सेज में बड़ा अलग अलग इसका मकसद लिखा हुआ था कि ये इंडेंजर्ड है या वल्नरेबल है, तो हम आईयूसीएन की वेबसाइट पे ही गए, वहीं से निकाल लिए ताकि मन में दुविधा ही ना रहे। फिशिंग कैट को वल्नरेबल रखा गया है, वल्नरेबल रखा गया है, और इसको रखने जाने की बात है कि इसको इंडेंजर्ड कर दो, पर वो मान नहीं रहे थे, इसको वल्नरेबल रखा है। Fishing cat is vulnerable, vulnerable है। आप बहुत सारे ग्रंथों में पढ़ेंगे, इसी यूपीएससी के लिए ग्रंथों में पढ़ेंगे कि लिखा है इंडेंजर्ड है, इंडेंजर्ड नहीं है। आईयूसीएन की वेबसाइट पे जाके चेक कर लिया, वल्नरेबल है, आपको इसलिए वो ये भी दे दिया। अपेंडिक्स टू में है साइट्स के। अच्छा, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल वन में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल वन में है ये।
शेड्यूल वन में है। अब अगला यह कॉमन क्वेश्चन आता है कि आखिर क्यों इनका पॉपुलेशन डिक्रीज हो रहा है। वो हर चीज हैबिटेट डिस्ट्रक्शन से लेके, स्मगलिंग से लेके, पोचिंग से लेके, स्किन के लिए, मीट के लिए, हर चीज के लिए आप इसमें तत्पर रहिएगा कि इनका स्मगलिंग या पोचिंग किया जाता है। तो इसीलिए इनको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल वन में रखा गया है, क्योंकि अच्छी इनको प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए, जेड प्लस सिक्योरिटी इनको मिलनी चाहिए, इसीलिए बात की गई है। आइए आगे चलते हैं। बाकी अभी लोग आए नहीं हैं, कहां पे हैं वो लोग, जरा से एक बार बता दें। आपके पास साधन है तो एक बार आप फिर से डाल दें। बाकी लोग भी आ जाए, प्रकट हो जाए यहाँ पे। सो रहे होंगे फिर कल बोलेंगे कि सर वो प्लेलिस्ट नहीं मिल रही थी। डाल दिया अंश जी आपने, एक बार फिर से डाल दीजिएगा ना। अच्छा नचिकेता जी ने शायद डाल दिया है, बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, स्वागत है, स्वागत है, आपका भी स्वागत है। तो चलिए हम लोग अपना कारवां आगे बढ़ाते हैं, लोग जुड़ते जाएंगे और ये खुद ही हम लोग का सफर अच्छा बन जाएगा। आइए, अच्छा एक न्यूज में और चल रहा था और ये आज से नहीं काफी दिन से चल रहा था। इनका नाम है sea cucumbers, the sea cucumbers, the sea cucumbers. हम आपको इसकी इमेज पहले दिखाते हैं ताकि आपके दिमाग में बैठे ही देखिएगा। ये सी कुकुम्बर है, मतलब एकदम आपके खीरे जैसा होता है, इसलिए इसका नाम कुकुम्बर रखा गया है। This is your sea cucumber. काफी न्यूज में चल रहा था। आइए देखते हैं इसके बारे में। They are marine invertebrates. Invertebrate आप देख सकते हैं, हड्डी नहीं है, रीढ़ की हड्डी गायब। Invertebrates that live on the sea floor, found generally in tropical regions, named for their unusual oblong shape that resembles a cucumber. It has no limbs or eyes or blood. Point to be noted, it has no limbs or eyes or blood. इसके पास ना आंखें हैं, ना ब्लड है, ना इसके पास लिम्ब है, परंतु ये ओशन हैबिटेट के लिए बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। ओशन हैबिटेट के लिए बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। नमस्कार, नमस्कार, स्वागत है। An integral part of the coral ecosystem, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब आप सोचेंगे कोरल इकोसिस्टम से इसका क्या लेना देना है? अरे बिल्कुल लेना देना है। As one of the by products of the sea cucumbers, digestion of sand is calcium carbonate. और यही कैल्शियम कार्बोनेट है जो कि कोरल रीफ जब बन रहा होगा तो वहां पे पूरा कैल्शियम कार्बोनेट जो लगा रहता है उसी के ऊपर पॉलिप्स अपने आप को ग्रो करने की कोशिश करते हैं। हालांकि वो भी सिक्रीट करते हैं लाइम, पर अगर उन्हें कोई और भी मिल रहा है सिक्रीट करने वाला तो अच्छा है। तो कैल्शियम कार्बोनेट के लिए भी ये शायद कोशिश कर रहे हैं कि वो सिक्रीट होता रहे और यहां से आपके कोरल्स को भी फायदा मिलता है। एक चीज तो सी कुकुम्बर्स क्या है, ना लिम्ब है, ना आंख है, ना ब्लड है, पर लाइम सिक्रीट कर रहा है, कैल्शियम कार्बोनेट ये बार बार प्रोड्यूस कर रहा है। इसके बारे में कुछ और जानना होगा, इमेज देख लीजिए। ये गार्बेज कलेक्टर की तरह वर्क करता है और रिसाइकल करता है न्यूट्रिएंट्स को, thus playing an important role in keeping the coral reefs in good condition. मतलब ये गार्बेज कलेक्ट भी कर सकता है और न्यूट्रिएंट को रिसाइकल भी कर सकता है, ताकि आपके इस एरिया में जहां कोरल है वहां खुशहाली बनी रहे। ये है हमारे सी कुकुम्बर्स। आपको इसके बारे में बता दें, आईयूसीएन रेड लिस्ट में, वैसे हम आपको बताएं कि ये पूछा नहीं जाएगा इसके ऊपर कि आईयूसीएन रेड लिस्ट में क्या है, क्योंकि ये हम लोग जनरली नहीं पढ़ते हैं, न्यूज में था बस आपको इसलिए दे रहे हैं। एक ब्राउन सी कुकुम्बर है, वो आपका इंडेंजर्ड है। ब्लैक स्पॉटेड सी कुकुम्बर है, लीस्ट कंसर्न है। तो अब ये लोग आपसे पूछ नहीं पाएंगे, ये तभी पूछते जब मेरे पास एक स्पीशी होता जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता। अब यहां पे इसके भी छोटे मोटे बहुत सारे प्रकार हैं, देखेंगे आप, ब्लू सी कुकुम्बर है, ब्लैक स्पॉटेड सी कुकुम्बर है, ब्राउन सी कुकुम्बर है। तो अब मतलब हमारा सवाल अब आईयूसीएन का खत्म। यहां से हम लोग शेड्यूल वन में रखे हैं, हमारे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल वन में है ये। अब आप सोचेंगे कि आईयूसीएन जिसको पढ़ना नहीं चाह रहा है, डेटा डेफिशिएंट की बात कर रहा है, लीस्ट कंसर्न की बात कर रहा है, वहां पे हमने उसको शेड्यूल वन में रखा है, ऐसा क्यों भाई? तो शेड्यूल वन का जो मतलब है वो ये है, समझिएगा, हम कोई चीज को शेड्यूल वन में इसलिए रखते हैं क्योंकि हम चाहते हैं एक तो उसके खिलाफ कोई पोचिंग, स्मगलिंग या उसका किलिंग ना किया जाए, एकदम हाईएस्ट सिक्योरिटी हम उसको प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि वो हो सकता है किसी एक इकोसिस्टम के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होगा हमारे, हो सकता है कम्युनिटी के लिए इंपॉर्टेंट हो, हो सकता है किसी डेल्टा के लिए इंपॉर्टेंट हो, हो सकता है किसी मैंग्रोव के लिए इंपॉर्टेंट हो। इसीलिए हम लोग इसको शेड्यूल वन में रखते हैं कि हाईएस्ट प्रोटेक्शन, इसको जेड प्लस सिक्योरिटी हम देते हैं, कोई इसको छू नहीं सकता है, और जो छुएगा वो परेशान होगा। Other than the sea around Lakshadweep, अब ये मजेदार बात है, लक्षद्वीप पे हम आपको एक खबर दे दें, 2020 में Lakshadweep islands administration created the world's first conservation area for sea cucumbers. पहली बार देखा गया कि लक्षद्वीप ने एक बढ़िया कंजर्वेशन एरिया तैयार किया है। पहली बार पूरी दुनिया ने देखा कि सी कुकुम्बर के लिए इतना प्यार था कि इसके लिए पूरा एक एरिया तैयार किया गया कि यहां पे ये कंजर्व्ड रहेंगे। अच्छी बात है। सिर्फ लक्षद्वीप में ही नहीं है, अंडमान निकोबार में भी मिलते हैं, गल्फ ऑफ मन्नार में भी मिलते हैं, confluence of the Indian Ocean and the Bay of Bengal में मिलते हैं। Tamil Nadu is also home to sea cucumber. अगर हमारे पास मैप हो तो हम आपको दिखा सकते थे, पर खैर यहां पे मैप नहीं है हमारे पास। समझिएगा, अंडमान के पास में भी है, गल्फ ऑफ मन्नार के पास में भी है, लक्षद्वीप के पास में भी है। यहां पे आपको सब जगह सी कुकुम्बर्स मिलते हैं। हमारे लिए वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के वन में आते हैं। इनके पास ना आंख है, ना ब्लड है, ना लिम्ब है, ये एक जगह रहते हैं बस अपना, और अगर कोई कोशिश करता है तो इधर उधर बह के चले जाते हैं। लक्षद्वीप कोरल आइलैंड है, सही बात है।
कोरल रीफ में मिलेंगे, सही बात है, तो कोरल रीफ मिलेंगे तो लक्षद्वीप है इसीलिए मिलेंगे, इसीलिए प्यार भी उमड़ है क्योंकि हमें उन कोरल रीफ को बचाना है। तो अगर आप कोरल तक पहुंच जाएंगे तो आप यहां भी पहुंच जाएंगे, पर ऐसा नहीं है, ये आपको मिलेंगे कहां पे, गल्फ ऑफ मन्नार में भी मिलते हैं। गल्फ ऑफ मन्नार में जहां कॉन्फ्लुएंस हो रहा होगा बे ऑफ बंगाल इंडियन ओशन का, वहां पे भी मिलेंगे, अंडमान के पास में भी आपको मिलेंगे। तो बस इतना सा पॉइंट है जो आपको याद रखना है। Very good evening, very good evening Siddhesh Shende ji. आप ऐसा कोई भी प्रश्न हो ना फी भी रिलेटेड, तो आप पहले टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, हमारा एक ग्रुप है, कोई भी ऐसा प्रश्न हो वहीं पूछा करिए, ठीक है। मतलब प्रश्न अकेडमिक यहाँ पे रहे ज्यादा बेहतरीन है। आपको ये सब प्रश्न हो तो एकदम तुरंत इसको ज्वाइन कर लीजिए, ये ग्रुप है और इसमें हम लोग प्रश्न ऐसा पूछ सकते हैं। आइए चलिए आगे बढ़ते हैं और देखने की कोशिश करते हैं अब क्या हो गया है। अगला स्पीशी आपके सामने आ रहा है जिसको आप बेहतरीन रूप से देखते हैं, जानते हैं। इस स्पीशी का नाम है, आपको इमेज दिखाएंगे तो आप शायद समझ जाएंगे। इस स्पीशी का नाम है और आप समझ चुके होंगे क्या है, वही है ये जो आप समझ चुके हैं, घड़ियाल। अच्छा, घड़ियाल पे क्वेश्चन हमने 2016-17 में प्रिडिक्ट किया था और शायद उसी साल चंबल वाला क्वेश्चन भी आया था। तो बड़ा आसान है, एक बार देख लेते हैं, दो तीन मिनट लगता है, देख लेते हैं आइए इसको। तो आसाम की गवर्नमेंट ने क्या किया है, issued notification to make Orang National Park more than thrice its existing size and has planned to reintroduce gharials into the expanded area. जबरदस्त। घड़ियाल के लिए हम लोगों ने एक नेशनल पार्क का साइज इंक्रीज कर दिया और हमने बोला आपको यहीं रहना है, हम इनके लिए बड़ी मेहनत कर रहे हैं घड़ियाल्स के लिए। They are a type of Asian crocodilian distinguished by their long thin snout. खैर कोई नहीं पूछने वाला। हाँ, अब ये मजेदार चीज है, हम आपको दिखाना चाहते हैं। देखिए घबराइएगा मत, बोर्ड पे हमारे समय बहुत सारे मगरमच्छ बने हुए हैं, क्रोकोडाइल बने हुए हैं, एलिगेटर्स बने हुए हैं, हमें चिंता करने की जरूरत नहीं है, हमें बस अपने लोगों को निकालना है इसमें से। हमारा एक लोग आपको यहां दिख रहा होगा, एक इंसान हमारा देखिए डायस्पोरा में सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल है। अपने डायस्पोरा को आइए हम देखते हैं कहां कहां मिल सकता है। एक तो मेरा ये सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल है, इसको पकड़िए, एक ये मगर को पकड़िए और एक पकड़िए इंडियन घड़ियाल को। ये तीनों हमारे डायस्पोरा हैं और ये हमारी ही चीजों को जाके स्प्रेड करते हैं चारों तरफ। कौन कौन है? एक हमारा सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल हो गया, एक हमारा हो गया मगर क्रोकोडाइल, ये है मगर, ये है सॉल्ट वाटर और ये है घड़ियाल। हमें इन तीनों का नाम बस याद रखना है। अब आईयूसीएन की बात कर लेते हैं। आपको बता दें घड़ियाल हमारा सिर्फ और सिर्फ घड़ियाल, सिर्फ और सिर्फ घड़ियाल क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, सिर्फ घड़ियाल क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। तो इन सब में बाकी में हमें जाना ही नहीं है। हमें पता होना चाहिए कि जो भी हमारे क्रोकोडाइल का फैमिली है पूरी दुनिया में, इसमें घड़ियाल जो है हमारे यहां पाए जाते हैं। और बड़ी बात है क्रिकेट, ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है।
मगर क्रोकोडाइल को अगर आप देखेंगे, देखिए मगर क्रोकोडाइल है, वल्नरेबल है ये, ये है सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल। ये मगर क्रोकोडाइल अगर आपको देखना है तो आप जूलॉजिकल पार्क जितने जाते हैं वहां पे मगर क्रोकोडाइल ही आपको दिखता है। ये सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल है, कोई लीस्ट कंसर्न है, ये लीस्ट कंसर्न है, लीस्ट कंसर्न है। मगर क्रोकोडाइल वल्नरेबल है, ये आपका क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। तो प्रश्न देखिएगा वो कैसे पूछेंगे, देखिएगा। They can ask you a question like this that the Indian gharial, the Indian gharial is listed as endangered, is listed as endangered. Second statement वो आपको दे देंगे, मगर is listed as critically endangered, वो आपको ऐसा दे देंगे। अब हम लोग को देखिए नहीं पता है घड़ियाल तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड नहीं पता है, तो हम इसको भी ठीक मान सकते हैं। अब आपको ये याद रखना है कि एलिगेटर या क्रोकोडाइल वाले में अगर कोई क्रिटिकली इंडेंजर्ड है तो वो कौन है, घड़ियाल है। मगर हमारा वल्नरेबल है, सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल हमारा लीस्ट कंसर्न है। बस इतना हमें याद रखना है बस, और इससे ज्यादा हमें दिमाग लगाना नहीं है इसमें। और दूसरी बात दिखा दें, क्या लगता है आपको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में कहां रखेंगे हम इसको? भाई अगर हम इनको वाकई बचाना चाहते हैं, प्रोटेक्शन जेड प्लस सिक्योरिटी अगर प्रोवाइड करना चाहते हैं, तो हम इनको कहां रखेंगे? सिंपल सी बात है, शेड्यूल वन में आना चाहिए, और तो हमें इससे कहीं भागना भी नहीं है। और साइट्स मतलब जो ट्रेड रोकेगा दुनिया भर में, इसके स्मगलिंग को बचाएगा, प्रोहिबिट करेगा, इसीलिए साइट्स के अपेंडिक्स वन में है और शेड्यूल वन में है हमारे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के। The fresh waters of the rivers like Chambal, Chambal में भयानक है, Ghaghara, Gandak river and the Son river. अभी हम लोग जब पूरा रिवर सिस्टम एक बार देख लेंगे ब्रह्मास्त्र के थ्रू, तब आप इसके लिए भी क्लियर हो जाएगा कौन कहां पे है। चंबल रिवर में पाया जाता है, घाघरा में भी पाया जाता है। अच्छा, ये इंडिकेटर स्पीशीज है, ये इंडिकेटर स्पीशीज है, इसका क्या मतलब है? ये अगर पॉल्यूशन है पानी में तो ये आपको बता देगा कि देखो मैं रह नहीं पा रहा हूं, मेरा दम घुट रहा है, मैं जा रहा हूं या मैं खत्म हो जाऊंगा। ये इंडिकेटर स्पीशीज है। तो अगर ऐसा कोई भी इंडिकेटर स्पीशीज है तो हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमें पता चलता रहता है, हमें पता चलता रहता है कि कौन सा यहाँ पे हम लोग कैसे इसको, कैसे इसको बचा सकते हैं या कैसे हमारा काम हो सकता है, कैसे हमारा काम हो सकता है इसके अंदर। आइए आइए देखते हैं। अब एक नई चीज आई थी जिसके ऊपर हम लोग को थोड़ी चर्चा कर लेनी चाहिए, कुकरैल। आइए देखते हैं कुकरैल है कहां। Breeding centres of Kukrail gharial rehabilitation centre Lucknow. सब लोग लखनऊ पहुंच जाइए कुकरैल में। आप देखेंगे बिल्कुल राजधानी यूपी की और गोमती नदी निकल रही है, गोमती नदी में एक कुकरैल नाला आके जुड़ता है, जिसको स्ट्रीम भी आप कह सकते हैं, कुकरैल। और यहीं पे है हमारा ब्रीडिंग सेंटर ऑफ घड़ियाल, ब्रीडिंग सेंटर ऑफ घड़ियाल, ठीक है। ब्रीडिंग सेंटर ऑफ घड़ियाल कहां है? कुकरैल। तो अगर कुकरैल नाम कभी आए तो याद रखिएगा ये आपका कहां है? लखनऊ में है, ये आपका लखनऊ में है। खैर, नेशनल चंबल सेंचुरी जो आप नेशनल चंबल सेंचुरी आपका है बिल्कुल घड़ियाल की ये इको पार्क है मध्य प्रदेश में। चंबल पे ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा हुआ है। नेचुरल अगर आपको ढूंढना है तो आप चंबल पहुंच जाइए, वहां पे आराम से आपको दिखेंगे। प्लांट्स कवर कर देंगे सेठ जी, अभी कवर कर देंगे आपका। ये लगभग पांच शेड्यूल में जो भी आएंगे हम आपको कवर कर देंगे। मेन तो चार ही में आएंगे, पांचों में तो ऐसे भी कोई ज्यादा हम लोग को पढ़ना नहीं होता है, पर हो जाएगा वो। तो घड़ियाल इको पार्क आपका चंबल में है, उसको याद रखना है। कुकरैल नाम याद रखिएगा कहां है। अच्छा, आप चंबल देख रहे थे तो आइए चंबल को एक बार थोड़ा अच्छे से देख लेते हैं। ये चंबल नदी आप देखेंगे, चंबल नदी है, और चंबल नदी आपको पता होगा कि अच्छा खासा बॉर्डर बना रही है ना। ये आपका देख लीजिए, इधर मध्य प्रदेश है, इधर राजस्थान है, इधर यूपी है, तो आपका अच्छा खासा बॉर्डर बनाती है। जब हम लोग इमेज मैप वाला करेंगे तो देखेंगे। पर चंबल को एक बार इसलिए भी देख लीजिए क्योंकि चंबल नदी जब बह रही है तो इसमें बहुत आके रिवर्स जुड़ती है। जैसे कि आप देखेंगे बनस रिवर है, आप देखेंगे पार्वती रिवर है, काली सिंध रिवर है। तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कि कौन कहां से जुड़ रहा है, एक बार देख लीजिएगा ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए। ठीक है, ठीक है। ये भी आप लोग पढ़ाई कर रहे हैं ना, थोड़ा थो, थोड़ा सा थोड़ा सा पढ़ाई कर लीजिए ना। ये सब ये सब चीजें यहाँ पे ध्यान दे दीजिए, मतलब हमारा ध्यान उधर जैसे कोई फायदा नहीं, इधर ध्यान दे दीजिए। तो this is my Chambal river. ये देखिए बनास रिवर यहां से जुड़ रही है। कौन सा ट्रिब्यूटरी हुई है इसकी, राइट बैंक की left bank? It is at right bank और लेफ्ट बैंक, बताइए बताइए, please let me know, right bank है कि लेफ्ट बैंक है, जल्दी से बताएं। Banas river, is it right bank और लेफ्ट बैंक? एनीवन? अरे इतना तो दिख रहा है साहब, ये चंबल नदी ऐसे जा रही है तो इधर से कोई भी जुड़ेगा मेरा राइट बैंक है। अगर मेरा डायरेक्शन ये है, जो मेरे राइट हैंड से जुड़ेगा राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, जो लेफ्ट से जुड़ेगा लेफ्ट है। ये देखिए ना, अगर मेरा फ्लो ऐसा है, अगर मेरा फ्लो ऐसा है तो किधर होगा, सोचिए, खुद ही सोचिए। ये आपका किसका ट्रिब्यूटरी है? चंबल रिवर किसकी ट्रिब्यूटरी है? ये डिस्ट्रीब्यूटरी नहीं, ट्रिब्यूटरी है, किसकी है? खुद देखिए चंबल रिवर है, ये इधर मेरा कैसे बह रही, पहले आपको बहना पता होना चाहिए कहां जा रही है, ये जाके कहां जुड़ेगी, is it going to join, ये कहां जाके जुड़ रही है आपका। एक इमेज और है अगर हम आपको दिखाएं तो, चलिए देख लीजिए चंबल रिवर है, देख लीजिए कहां जा रही है, भाई यमुना की ट्रिब्यूटरी है, डिस्ट्रीब्यूटरी पानी लेके जाती है, ट्रिब्यूटरी पानी देने जाती है। अभी तो इतना तो भूले तो नहीं है ना इतना। तो आइए अब देखते हैं। तो अगर मेरा डायरेक्शन ऐसा है, डायरेक्शन ऐसा है, so this is my left and this is my right. ये ऊपर से लेफ्ट हो रहा होगा, नीचे से राइट जुड़ रहा होगा। सो बिल्कुल सही बात है, ये हमारा लेफ्ट है और यहां से जितना जुड़ेगा वो सब मेरा राइट हो जाएगा। पार्वती है, काली सिंध राइट है और ये मेरा है left. Banas river is my left bank. हाँ लेफ्ट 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 ही हो रहा है, लेफ्ट हो रहा है, बिल्कुल ये लेफ्ट हो रहा है, सही बात है, लेफ्ट होगा, दिस इज लेफ्ट ओनली। समझ में आ गया? तो ये ऐसे जाके जुड़ रही, ट्रिब्यूटरी जाके जुड़ रही है, तो ये लेफ्ट है और ये वाला मेरा राइट होगा। तो this is Parvati, this is Kali Sindh, this is right and this is left. Banas river मेरा लेफ्ट होगा। Done. So this is my this Chambal river. अच्छा, इसी चंबल रिवर पे आप देखेंगे जवाहर सागर, राणा प्रताप, गांधी सागर डैम भी आपको दिख जाएगा। इसी ओरिएंटेशन में दिखेगा जवाहर, राणा प्रताप, गांधी, जवाहर, राणा प्रताप, गांधी, जवाहर, राणा प्रताप, गांधी, ऐसे याद रखिएगा। नॉर्थ साउथ अरेंजमेंट इसका है। जवाहर, राणा प्रताप और गांधी, और चंबल रिवर ऐसे जा रही है। यहां पे आपको मिल जाएगा पार्वती, काली सिंध और बनस रिवर। ठीक है, तो सिर्फ इसी पर्पज से आपको चंबल भी देख लिए। This is my Kali Sindh, this is my Parvati, this is Banas river joining this, और ये यहां पे जाके आपका जुड़ जाएगा। आइए, स्वागत है आपका। देख के तो समझ गए होंगे कि कौन है ये, द हिमालयन ग्रे लंगूर और द चंबा सैक्रेड लंगूर। चंबा से नाम समझ में आ रहा होगा कि किस घाटी में पाई जाएगी। Considered as an endangered species in IUCN red list, ये इंडेंजर्ड है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत अगर देखा जाए, ये एक प्रोटेक्टेड स्पीशीज है अंडर शेड्यूल 2। ये शेड्यूल 2 में पाई जाती है, शेड्यूल 2 में ये पाए जाते हैं, जो ये आपके दिख रहे हैं द हिमालयन ग्रे लंगूर, ये आपके शेड्यूल 2 में है और इंडेंजर्ड स्पीशीज है, इंडेंजर्ड है और शेड्यूल 2 में है। आराम से चेहरा देख लीजिए। It was once considered as a subspecies of the Semnopithecus entellus, commonly known as the Bengal sacred langur or Hanuman langur, but it was separated as species in 2005. अब ये खैर हमसे नहीं पूछेगा। अब अगला जो प्रश्न है हमारा वो ये है कि कहां पाया जाता है, तो इसके लिए मतलब पूरा आप वो देख सकते हैं चंबा वाला घाटी ऊपर पूरा ये पाया जाता है। पर इसका दो बड़ा अच्छा प्रोटेक्टेड एरिया है, एक है आपका मछियारा नेशनल पार्क और एक है दचीगाम नेशनल पार्क। मतलब जम्मू कश्मीर में भी है, हिमाचल में भी आपको दिखेगा, हिमालयन वाला है तो वहां भी दिखेगा, उत्तराखंड में भी आपको दिखेगा। परंतु ये दो नेशनल पार्क है जो काफी जोड़ा जाता है इसके साथ, मछियारा नेशनल पार्क और डचीगाम नेशनल पार्क, ये अच्छा खासा जुड़ता है इसके साथ।
तो हम आपको दिखाना चाह रहे थे, पहले देखिएगा, this is your Dachigam national park, जिसके बारे में आप नॉर्मली अलग से भी पढ़ेंगे। डचीगाम ये रहा आपका। और मछियारा अगर आपको देखना है तो आप बिल्कुल नीलम नदी को ढूंढिए। अगर आप नीलम नदी को ढूंढ पाएंगे, नीलम नदी को अगर आप ढूंढ पाएंगे, झेलम से जिसका रिश्ता है, तो आपको पता चलेगा कि इसके ऊपर का जो एरिया है ये मेरा है Machhiara national park. Machhiara national park जो अभी हमारे union territory of Jammu and Kashmir में ही हम मानेंगे। So this is my Machhiara, this is my Machhiara and this is my Dachigam national park. अभी इसके बारे में एक दो पॉइंट हम आपको और देना चाहेंगे। Dachigam national park is known as the abode of hangul, Kashmiri stag, hangul के लिए जाना जाता है। कौन सा? Dachigam. The national park covers nearly half of the catchment area of the famous Dal Lake. तो डल लेक का जो कैचमेंट एरिया उसका आधा तो यहीं डचीगाम में चला गया। And continues to play a very important role in supplying the water to Srinagar. Srinagar के लिए यहां से अच्छा खासा कैचमेंट एरिया से पानी जाता है। The Daghwan stream flows into the park from the Marsar lake bringing clean fresh water. तो वैसे इतनी इंपॉर्टेंट स्ट्रीम नहीं है, पर दगवान अगर पूछा भूले भटके तो दचीगाम दगवान, दचीगाम दगवान ऐसे करके याद रखिएगा। अगर भूले भटके पूछा तो वैसे बड़ा मुश्किल है कि ये पूछेगा आपसे। हंगुल को देख लीजिए, दिस इज हंगुल। आइए इसके बारे में हम आपको बता दें कुछ। डचीगाम को माना जाता है कि ये इसका अबोर्ड है। ये आपके शेड्यूल वन में आता है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के। और अगर आप बात करेंगे इसकी, कश्मीरी स्टैग इसको कहा जाता है। It has a brown reindeer type of look. It is considered equally significant to the state of Jammu and Kashmir as a tiger is to the whole of India. Only Asiatic survivor of subspecies of the European red deer. तो ये सब इसके बारे में। और आपको बता दें क्रिटिकली इंडेंजर्ड है ये। It is critically endangered, it is critically endangered, critically endangered है ये। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के वन में है और डचीगाम नेशनल पार्क इसके लिए जाना जाता है। खैर आपको एक नीलम नदी का आपने देख लिया है, इसको एक बार फिर से देख लीजिएगा। I feel कुछ ना कुछ रिश्ता है, कहीं ना कहीं आ सकता है। नीलम नदी के नॉर्थ में है मछियारा नेशनल पार्क। अगर आप इस एरिया में बिल्कुल है ना, एकदम देखिए सटा हुआ है, पाकिस्तान से जो सटा हुआ एरिया है, वहीं पे आपको दिखेगा हमारा मछियारा नेशनल पार्क। नीलम नदी के नॉर्थ में, नीलम नदी के नॉर्थ में दिखेगा मछियारा नेशनल पार्क। आइए चलते हैं आगे और फिर से आपके सामने है the Amur falcons, the Amur falcons. आराम से देख लीजिए। कहा जाता है वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट ट्रैवलिंग रैप्टर्स हैं ये, काफी दूर से आते हैं। Began to arrive in Manipur Tamenglong district, तो ये मणिपुर में हर साल ही आते हैं, तो यही न्यूज थी। आइए देखते हैं इसके ऊपर। Locally known as Akhui Puina, Akhui Puina, the bird arrives mainly in Manipur and Nagaland. इसका ब्रीडिंग ग्राउंड कहां पाया जाता है? North of China, Amur river अभी देखेंगे, eastern Mongolia, far east Russia etcetera. The one way journey via India is about 20,000 kilometer long and the birds do this twice a year.
अच्छा खासा ये तो माइग्रेट करती हैं। It is protected under the Wildlife Protection Act 1972 included in schedule 4। अच्छा, 1 और 2 को अच्छा खासा प्रोटेक्शन प्रोवाइडेड है। 3 में जब आप आएंगे तो कम प्रोटेक्शन, 4 में थोड़ा और कम प्रोटेक्शन है, तो इसको शेड्यूल 4 में रखा गया। अमूर फाल्कन को शेड्यूल 4 में रखा गया। This is schedule 4। Hunting of the birds or possessing its meat is punishable with imprisonment up to 3 years or a fine up to rupees 5000. और इसका आईयूसीएन स्टेटस अगर आप देखें तो लीस्ट कंसर्न है। तो अब मतलब सवाल आपको अगर पूछेगा तो आप याद रखिएगा कि ऐसा कोई ये आमूर फाल्कन जो आ रही क्रिटिकली इंडेंजर्ड इंडेंजर्ड नहीं है, ये लीस्ट कंसर्न है। हमारे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन के उस पर ये आप देख सकते हैं, this is your there in schedule 4। और आईयूसीएन में बिल्कुल इसमें ज्यादा टेंशन की बात नहीं है, ना ये इंडेंजर्ड है ना क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, हमें बस उन्हीं पे दिमाग लगाना है जो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, इंडेंजर्ड है, ये लीस्ट कंसर्न है मेरा। तो अगर वो उल्टा पूछे आपसे कि आमूर फाल्कन इतना दूर से आती है, थक जाती है, इसीलिए क्रिटिकली इंडेंजर्ड, तो पहले बोलिएगा कि ऐसा नहीं है, लीस्ट कंसर्न है, आराम से आती है, इसका काम है, अच्छा सा कर रही है, कोई दिक्कत नहीं है, तो ये लीस्ट कंसर्न है, याद रखिएगा। खैर आप आमूर को देख लीजिए तो बेहतर है। आमूर रिवर को देखिएगा, ये आमूर नदी है, देखिए this is the Amur river which is flowing. देख सकते हैं आप एकदम नॉर्दर्न भाग में देखिएगा चाइना के, आपको दिख जाएगी आमूर रिवर, ये जा रही है, बह रही है, यहाँ गिर रही है। अच्छा ये गिर रही है, स्ट्रेट है, स्ट्रेट का नाम आपको बता दें, this is called at the strait of Tartary, या तारतार कहते हैं, तारतारी कहते हैं, the strait of Tartary, the strait of Tartary. आप ये देख सकते हैं, this is Sakhalin islands है, ये सैखलिन आइलैंड्स है, सैखलिन आइलैंड्स के आप देख सकते हैं एकदम इसके और इसके बीच में आपका स्ट्रेट ऑफ तारतारी है, वहीं पे गिरती है जाके। This is Amur river, Amur river. तो आमूर फाल्कन कहीं ना कहीं से वहीं से उस ब्रीडिंग ग्राउंड से निकल के आ रहा है, इसलिए आमूर फाल्कन नाम रखा गया। आमूर रिवर ये देख लीजिए कहां पे, स्ट्रेट ऑफ तारतारी या तारतार में गिरता है। सी ऑफ जापान से आप नॉर्थ में जाएंगे, आप सी ऑफ तारतार पहुंच जाएंगे, ऊपर जाएंगे सी ऑफ ओखोट्स्क पहुंच जाएंगे, यहां ऊपर सी ऑफ ओखोट्स्क होगा, ये देखिए सी ऑफ ओखोट्स्क होगा ऊपर। Sea of Japan, strait of Tartary, sea of Okhotsk, sea of Japan, strait of Tartary, sea of Okhotsk. Clear हो गया? देखिए हम सिर्फ एक चीज नहीं उठाते हैं, उसके आसपास की पेरीफेरी भी कर लेते हैं ताकि बना रहे, हमारा रिवीजन भी होता रहे, और अगर प्रश्न आ ही गया तो हमें तो फायदा ही होगा। आइए, अच्छा ये इंपॉर्टेंट है, द गैंजेस रिवर डॉल्फिन। तीन तरीके की डॉल्फिन है, एक है गंगा रिवर डॉल्फिन जो हमें देखना है, इंदस रिवर डॉल्फिन और इरावदी डॉल्फिन। तीन तरीके की डॉल्फिन है और तीनों ही लगभग अलग अलग तरीकों से दिखेंगे आपको। ये गंगा रिवर डॉल्फिन है, कहां मिलेगी? गंगा, ब्रह्मपुत्रा, कर्णफुली रिवर, संगू रिवर, इन सब में आपको दिखेगी। इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश। ये हो गई आपकी गंगा डॉल्फिन। पॉपुलेशन 3500 से 4000 अभी बची हुई है। अच्छा, आईसाइट हर डॉल्फिन का आप कहेंगे तो डॉल्फिन लगभग ब्लाइंड होती है, लगभग ब्लाइंड होती है। तो ये क्या करती है, अपने अल्ट्रासोनिक से काम करती है, तो ये साउंड छोड़ती है, वहां से रिफ्लेक्ट होकर वापस आती है, तो इनको पता चलता है कि कौन है आगे कौन नहीं है। तो ये साउंड वेव पे वर्क करती हैं, इको लोकेशन कहा जाता है, use echolocation, they use echolocation.
अब यहां पे आप जिसको देखेंगे तो ये हमारा आईयूसीएन स्टेटस जो है इसका वो इंडेंजर्ड है, ये इंडेंजर्ड है आईयूसीएन स्टेटस में। द गैंगेटिक डॉल्फिन्स आप देख सकते हैं, they can only live in fresh water, essentially blind होती हैं। Females are larger than the males, females are larger than the males and give birth once every 2 to 3 years. The dolphin cannot breathe in the water. It surfaces every 30 to 120 seconds to breathe in fresh air as it is a mammal. Navigating and hunting आपका इकोलोकेशन के थ्रू होता है। इसको सूस भी कहा जाता है, ही कहा जाता है, etcetera. They hunt by emitting ultrasonic, वो इकोलोकेशन जो हम आपको बता रहे हैं। अच्छा, इसको अगर आप देखें तो ये इंडेंजर्ड है, it is endangered, it is endangered. ये भी इंडिकेटर स्पीशीज है, इंडिकेटर है, इतनी इंपॉर्टेंट स्पीशीज है भाई, वो पानी अगर अच्छा होगा तो रहेगी। तो अभी खबर आ रही थी कि गैंगेटिक डॉल्फिन्स अच्छी खासी बढ़ रही हैं, और ये आप देख सकते हैं इंडेंजर्ड है, ये इंडेंजर्ड है, शेड्यूल 1 में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल 1 में है, इंडेंजर्ड है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल 1 में है, इंडेंजर्ड है, बस आपको इतना याद रखना है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के 1 में है और इंडेंजर्ड है, आईयूसीएन में इंडेंजर्ड है। खैर आगे आइए, अभी देखिएगा इंदस रिवर डॉल्फिन है। इंदस रिवर डॉल्फिन को अगर आप देखेंगे, it was declared as the state aquatic animal of Punjab in 2019 and like other fresh water dolphins the Indus river dolphin is important indicator species. तो ये वहां की इंडिकेटर स्पीशीज है, इंदस रिवर में पाई जाती है, ब्यास नदी इन सब में भी आपको दिख जाएगी। हैबिटेट की बात करेंगे, they can be found in the lower parts of the Indus river, river Beas which is a tributary of Indus river only. ये भी इंडेंजर्ड है, ये भी इंडेंजर्ड है, ये भी आपका वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल 1 में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल 1 में है। ये दो तीन चीजें आपको उसके लिए और इसके लिए दोनों बराबर है, याद रखनी है। अब आता है अगला जो है इरावडी, इरावडी डॉल्फिन। पहले इसका ये देखिएगा, इरावडी डॉल्फिन लगभग आप देखेंगे इस पूरे मतलब भारत के इस कोने से लेके पूरा अगर आप देखेंगे हर जगह यहां पाई जाती है। This is your Irrawaddy dolphins. Irrawaddy नदी है आपकी, गिर रही है और ये पूरा यहां पे आपकी पाई जाती है, पूरा ये डॉल्फिन्स आपकी पाई जाती है। These are my Irrawaddy dolphins. क्या फर्क है? तो this Irrawaddy dolphins found in the coastal areas in South and South East Asia and in the rivers the Ayeyarwady, इसको इरावडी है, the Mahakam and the Mekong. Mekong river Irrawaddy dolphins inhabit 118, ये कहानी है। कंजर्वेशन स्टेटस इसका देखें तो इंडेंजर्ड है, साइट्स के अपेंडिक्स 1 में है, सारे ही हैं, शेड्यूल 1 में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल 1 में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल 1 में है। यहां पे कॉमन मिस्टेक होती है क्योंकि चिलिका लेक में अच्छा खासा इनका नंबर है, चिलिका लेक में इनका अच्छा खासा नंबर पाया जाता है। तो अगर इरावडी नाम दे के किसी नॉर्मली अगर किसी इंसान से पूछा जाए कि भाई बताइए इरावडी डॉल्फिन क्या भारत के आसपास कहीं मिलेंगी, तो हम लोग कंफ्यूज हो सकते हैं।
तो आपको पता होना चाहिए कि इरावदी डॉल्फिन भी हमारे पानी में है, ये इस पूरी एरिया में आपको दिखता है। इरावदी डॉल्फिन भारत में भी और चिल्का में अच्छा खासा आपको दिखेगी। देखिए उड़ीसा और लगभग चिल्का लेके सारी एरिया एकदम आजकल एकदम क्लीन हो रखी है। अभी आप घूमने भी कभी जाइएगा तो देखिएगा they have done lot of efforts, they have taken lot of efforts and they have cleared their beaches, और काफी अच्छे से वहां वर्क किया जा रहा है। तो इरावदी डॉल्फिन्स काफी अच्छे से वहां पे फ्लरिश भी कर रही हैं और इस पूरे एरिया में आप देखिए पाई जाती है। These are my Irrawaddy dolphins. हाँ, अब इसी से रिलेटेड एक और चीज निकल के आ रही थी और उसका नाम था आपका कटरनिया घाट। कटरनिया घाट, कटरनिया घाट क्या है, आइए देखते हैं। It is among the few places in India where the Gangetic dolphins, the freshwater dolphins, are found in their natural habit. Katarnia Ghat में भी आपको डॉल्फिन्स दिखेंगे अपने नेचुरल हैबिटेट में। There were certain news about this कि it has planned for the financial inclusion of the Tharu people. यहां पे एक न्यूज भी आ रही थी कि थारू पीपल के फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए कुछ ये लोग प्लान करने वाले हैं। तो कटरनिया घाट जो सेंचुरी है आपका, it is in the upper Gangetic plain in Uttar Pradesh, brought under the purview. पहले हम आपको दिखा देते हैं, अगर हमारे पास एक बार मैप हो तो हम आपको दिखाना चाहेंगे। हाँ आइए आइए आइए। तो आप देख सकते हैं ये हमारा उत्तर प्रदेश है और उत्तर प्रदेश के बिल्कुल ये नॉर्थ वाला जो नेपाल वाला बॉर्डर है उसको देखिएगा, वहां पे आप देखेंगे so this is my Katarnia Ghat. ये कटरनिया घाट है हमारा और ये एक रोड बीच से निकल रही है। आप इसमें देखेंगे एक रिवर है, ये जो रिवर आ रही है this is called as the river Gerua. This is Gerua river, this is Gerua river. ये जो रिवर आ रही है इसका नाम है गेरुआ, this is Gerua river. समझने का कुछ नहीं है गणनाथ जी बेहरा जी, कुछ भी समझने का इसमें नहीं है। अब इसे समझेंगे क्या कि आईयूसीएन स्टेटस इंडेंजर्ड क्या है, ये हम आपको समझाएं। हाँ, Gangetic dolphins are fresh water, essentially fresh water. अरे बड़ा जल्दी कमेंट भी डिलीट हो गया, चलिए कोई बात नहीं। कटरनिया घाट देख लीजिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है। गेरुआ रिवर है जो उससे निकल रही है, रिवर हम जानबूझ के आपको दे रहे हैं, गेरुआ रिवर। खैर तो एक चीज और देखिएगा यहां पे जो न्यूज में आ रहा था, this sanctuary is in the upper Gangetic plains जो आप अभी देखे उत्तर प्रदेश में आप देख सकते हैं। और it was brought under the purview of Project Tiger in 1987। This wildlife sanctuary with the Kishanpur wildlife sanctuary and the Dudhwa National Park, it forms the Dudhwa Tiger Reserve. तो दुधवा टाइगर रिजर्व ये पूरा मिलके बनाते हैं, established in 1975। Katarnia Ghat forest provides strategic connectivity between the tiger habitats of Dudhwa and Kishanpur in India and the Bardiya National Park. इतना याद नहीं रखना है, नाम याद भी नहीं हो पाएगा, ठीक है, ये नाम आपको याद नहीं हो पाएगा तो टेंशन मत लीजिए, ये इतना हमें याद नहीं रखना। आप कटरनिया घाट याद रखिए यूपी, गेरुआ रिवर याद रखिए, डॉल्फिन से रिलेटेड है ये याद रखिए, बस दो तीन चीजें यहां से आपको याद रखना है। More than enough for me to talk about this Katarnia Ghat. इससे ऊपर ये ऐसा प्रश्न इसमें नहीं बनेगा, बनेगा तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा, ये बड़ा मुश्किल हो जाएगा। आइए, अच्छा, थारूज के बारे में थोड़ा एक दो बात कर लेते हैं। थारू आप समझ सकते हैं, they are tribal group. It is believed to be delivered from Sthavir, meaning the followers of Theravada Buddhism. ये कम्युनिटी है, belongs to the Terai lowland. तो पूरा ही लगभग आप उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार पूरा आगे तक जाएंगे, तेराई रीजन में आपको थारूज दिखते हैं। They speak various dialects of Tharu, a language of the Indo Aryan sub group, and in central Nepal they speak a variant of Bhojpuri. Tribe worship the Lord Shiva as Mahadev and call the supreme being Narayan. They believe Narayan is the provider of sunshine, rain and harvest. तो आप बस थारू याद रखिएगा, अगर वो थारू आपसे पूछे तो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, अच्छा खासा नंबर है, बिहार में तो सबसे ज्यादा नंबर पाया जाता है। तो ये आपको याद रखना है कि तेराई वाला बेल्ट है, वहां पे थारूज पाए जाते हैं। Tharu women have stronger property rights than is allowed to women in the mainstream North Indian Hindu custom. तो थोड़ा बहुत मेट्रियार्कल चीजें हैं। uh, सर इस वीडियो सीरीज की काफी लेक्चर्स हो गए, आप ब्रह्मा सीरीज करके ढूंढेंगे आपको लेक्चर में प्लेलिस्ट बना हुआ है, उसमें आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये मेरा कटर्निया घाट वाला एरिया था, ये प्लीज देख लीजिएगा, मतलब देख ही लिया है, इससे ज्यादा देखना नहीं है। आइए अब आपके सामने कुछ फिर से मौजूद है, अच्छा खासा आपको एक पेड़ दिख रहा होगा, कन्नीमारा। आइए बताते हैं इसके बारे में आपको। कन्नीमारा टीक इसका नाम है, कन्नीमारा, कन्नीमारा टीक कहा जा रहा है one of the largest living teak trees in the world. इसका अगर आप क्राउन हाइट देखें तो 48 मीटर का है, और इसका अगर आप पूरा चौड़ाई देखें तो 6.48 मीटर का है। Believe to be around 400 years old. अच्छी बात है। तो तो दिस इज दिस इज नहीं नहीं कोई बात नहीं, I have replied, I have replied, परेशान मत हुआ करिए, हम हम हैं जवाब देने के लिए, अभी तक जीवित हैं हम, परेशान मत हुआ करिए। हमको जिसको लग रहा है हम जवाब दे दे रहे हैं, जब हमको लग रहा है कि अगर कोई ऐसा एलिमेंट है तो खुद ही नहीं बोलते हैं। आप परेशान मत होइए, आप एकदम खुश रहिए, चिल करिए। और कोई जरूरी नहीं ना हर कोई मतलब डिस्टर्ब करने के लिए पूछ रहा है, भाई किसी का क्यूरियोसिटी होगा तो वो बीच में ही पूछेगा ना। कल को आप ही हमारे साथ नए जुड़ेंगे और आप हमसे पूछेंगे तो ऐसा थोड़ी ना है कि हम आपको जवाब नहीं देंगे। तो एकदम आप परेशान मत होइए, वो परेशानी फिलहाल हमको है, हमको लेने दीजिए। अच्छा, कन्नीमारा टीक है, this is said to be worshipped by the tribes of a tiger reserve which is called as Parambikulam. Parambikulam के बारे में हमें देखना होगा। परम्बिकुलम है, परम्बिकुलम टाइगर रिजर्व है, और इसी में कहा जाता है आपका ये कन्नीमारा टीक है, which remains a flagship of the tiger reserve, offering a spectacular view. For the tribes people of Parambikulam, it is still a virgin tree, इसलिए इसका नाम कन्नी रखा गया। कन्नी का मतलब वर्जिन होता है। And the tribal legend has it that the tree had blued or had bled when the people tried to cut it. तो ये ब्लीड भी किया था जब पीपल इसको काटना चाह रहे थे तो इसको बचाने लगे। तो ये परम्बिकुलम टाइगर रिजर्व से रिलेटेड है। कौन सा? कन्नीमारा टीक। अब हमें थोड़ा बहुत इसके बारे में देखना चाहिए परम्बिकुलम के लिए। ये पलक्कड़ डिस्ट्रिक्ट में है It is well protected ecological portion in the Nelliyampathy Anamalai landscape of the southern Western Ghats. हम अभी इमेज अभी मैप देखेंगे आपको। ये टाइगर रिजर्व है, 2008-9 में बना था। Credited with the first scientifically managed teak plantation in the world, which was later merged with the forest land. इस कहा जाता था कि क्रेडिटेड था with the first ever scientifically managed teak, first ever scientifically managed teak plantation in the world, which was later merged with the forest. तो यहाँ पे साइंटिफिकली प्लांटेशन किया जाता था टीक का, जिसको फिर बाद में फॉरेस्ट के साथ जोड़ दिया गया था। It has the world largest and the oldest teak tree Kannimara. आइए हम आपको map, oh sorry I did not have the map for this. Oh, तो पलक्कड़ एरिया अगर हम आपको थोड़ा सा चलिए अपना ये बना के दिखा दें, आई एम सो सॉरी। ये अगर मेरा केरला वाला एरिया है ना, तो इधर का ये जो ये वाला पार्ट है, this is my Palakkad, this is my Palakkad district, Palakkad district है। यहाँ पे सात नदी थी, सात नदी थी, तो बिल्कुल सात नदी थी तो हमने बोला छोड़ दो इसको, तो याद रखने की जरूरत नहीं है, सात नदी थोड़ी ना याद रख सकते हैं हम लोग, तो हमने इसलिए उसको छोड़ दिया। पर ये पलक्कड़ में है और आपका ये लगभग आपका अन्नामलाई और ये सब वाला जो पहाड़ है उधर ही आपका ये पाया जाता है। So this is your Palakkad वाला एरिया और वहां पे टाइगर रिजर्व है, वहीं पे कन्नीमारा टीक है। तो if they ever ask you about the Kannimara teak was in news कहां पे है, तो आपको याद रखना होगा ये परम्बिकुलम टाइगर रिजर्व है पलक्कड़ में, आपको बस इतना याद रखना है। जॉब डन। और ये टाइगर रिजर्व है 2008-9 में इसको घोषित कर दिया गया था, बस इतना ही आपको याद रखना है। More than enough, I think that would be more than enough for this Parambikulam वाले के लिए, बहुत इतना याद रखना, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही है। आ, कल मिलते हैं विद द डिफरेंट स्पीशीज और पॉलिटी और इकोनॉमी के एक दो टॉपिक हैं जो हम लोग को करने थे। So let's meet tomorrow and then do this. जिसको भी पीडीएफ चाहिए वो बेहतर है कि पीडीएफ से आप कोशिश करें नोट्स बना लें अपने हाथ से, तो ज़्यादा बेहतर है। कितना समय लगता है, like the sessions happen for only forty minutes और 45 मिनट्स, उसमें आप बना लेंगे, आपको भी फायदा होगा, हमें भी फायदा होगा। ठीक है, चलिए आपसे मिलते हैं कल फिर। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। ऑफलाइन सेंटर खुल चुका है, आपको बता दिया है, आप सीएमसी कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं और आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ। ब्रह्मास्त्र को आगे लेके जाना है, किसी और के लिए नहीं, अपने लिए। आपको क्रैक करना है तो ईमानदारी से हम लोग पढ़ें और ईमानदारी से हम कोशिश करेंगे आपको चीज़ों को बताने का। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Thank you so much, take care, जय हिंद। We don't deal in PDFs, वही बात है। देखिए पीडीएफ मतलब आप ले लेंगे, पता फिर पढ़ता कोई नहीं है। हमको इस, इस सब कहानी है। आप खुद बताइए आपके घर में कितनी किताबें होंगी, आपने क्या पढ़ा होगा, पर आपका अपना हाथ से बनाया नोट्स ना आपको पुकारता है कि मेरा दिल पुकारे आजा पढ़ जा, वो पुकारेगा। हमारा पीडीएफ लेके आप पढ़ेंगे ही नहीं, बोलेंगे ऐसे भी इनको देख रहे हैं सुबह से शाम तक, अब इनका पीडीएफ भी पढ़ें, छोड़ दीजिए। तो निरंतरता ही सफलता की कुंजी है, जो निरंतर है वही सफल है। आपको सिर्फ निरंतर रहना, सफलता खुद आपके पास आएगी, बस इस बात का ध्यान रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। रिया जी, सुबह आजकल आप नहीं आ रही हैं क्या न्यूज में, करंट चाचा में? सुबह करंट चाचा में भी थोड़ा देख लिया करिए, शायद आप नहीं आ रही कुछ दिन से लग रहा है, क्योंकि हमें थीम नंबर शायद आजकल दिख रहे हैं। चलिए कल मिलते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच.